नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम PRAYNKA PASWAN है। दोस्तों, अभी वर्तमान में अभी कर्नाटक के रिजल्ट आए, तो उस पे हम लोग को बातें करना थोड़ा लाजमी हो जाता है। हम लोग भारत के नागरिक हैं। तो दोस्तों, पहले मैं बता दूं, ना तो मेरा BJP से मतलब है, ना ही CONGRESS से, लेकिन CONGRESS के कारण बहुजनों के वोटों का बिखराव हो, हो जाता है, जिसका खामियाजा बहुजनों को ही, बहुजनों को BJP GOVERNMENT को कर्नाटक में एक्सेप्ट करने के रूप में हो सकता है। तो दोस्तों, कर्नाटक में BJP की जीत के मायने अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन एक बात जो स्पष्ट रूप से उभर कर सामने आई है वह है CONGRESS यानी BJP के मुख्य विपक्षी पार्टी के पास एजेंडे का अभाव होना। BJP भी काम के मामले में जनता से किया हुआ एक भी वादा पूरा नहीं कर पाई है। एक मजबूत, एक मजबूत विपक्ष के रूप में CONGRESS भी, हाँ जी, CONGRESS भी नाकाम रही है। BJP के पास एक स्ट्रॉन्ग हिंदूवादी एजेंडा है जो कहीं ना कहीं वोटरों को लुभाने का काम करता है और वोटरों को हिंदुत्व के नाम पर डाइवर्ट किया जाता है। CONGRESS के पास आइडिया का अभाव है, जिससे लगातार वह बैक फुट पर है। युवा वोटरों के साथ कम्युनिकेशन की भी जरूरत है। दूसरे फैक्टर की बात करें तो त्रिशंकु विधानसभा का होना भी BJP के लिए फायदेमंद रहता है। वोटों का बंटवारा हो जाने से BJP जीत दर्ज कर पाती है। जहां तक जनरल कैटेगरी के वोटों की बात करें तो ये CONGRESS से दूर हो चुकी है और ये BJP को सीधे तौर पर जाती है। बाकी वोटों का बंटवारा क्षेत्रीय दल के हार का कारण बनता है। CONGRESS को बिहार के महागठबंधन से सीख लेनी, सीख लेनी चाहिए। इसके दो फायदे होते, CONGRESS के जनाधार में इजाफा होता, दूसरा क्षेत्रीय दल CONGRESS से मिलकर सरकार बनाती। दोस्तों, जहां CONGRESS थोड़ी मजबूत होती है वहां वह गठबंधन से बचती है, जिससे वोटों का बिखराव हो जाता है। इसी कारण BJP की जीत हो जाती है। कांग्रेसी नेतृत्व में एकता का अभाव और क्षेत्रीय दल के साथ तालमेल का अभाव सीधे तौर पर BJP को जीत का मौका दे देता है। कहीं ना कहीं राहुल गांधी के पास क्षेत्रीय जानकारी का अभाव भी एक कारण है, जबकि BJP के शीर्ष नेतृत्व इस बात को बखूबी समझकर क्षेत्रीय दल से गठबंधन करने की पूरी कोशिश करता है। वहीं CONGRESS को 85% वोट की कीमत समझकर आगे बढ़ना होगा, क्योंकि जनरल कैटेगरी के वोट पहले ही BJP में जा चुका है। बाकी के बहुजन वोट खास तौर पर क्षेत्रीय दल के साथ होते हैं। CONGRESS नेतृत्व को हार से सबक लेकर क्षेत्रीय दल के साथ मिलकर चलना होगा, नहीं तो CONGRESS मुक्त का जुमला सच साबित हो जाएगा। एक बात और दोस्तों, बहुजनों को जिसमें एससी, एसटी, ओबीसी, माइनॉरिटी आते हैं, इनको भी अपने वोट का सही इस्तेमाल करना होगा।